तुला राशि वालों का आने वाला दिन यानी कि 19 मई 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 19 मई 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है सप्तमी, नक्षत्र है आश्लेषा, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है बुधवार। आने वाले समय में सूर्य उदय का समय है पाँच बज के अट्ठाईस मिनट में। सूर्य अस्त का समय है सात बज के छः मिनट में। ऋतु है ग्रीष्म। आज का दिन काल है तेरह घंटे अड़तीस मिनट बत्तीस सेकेंड का। महीना है वैशाख। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए शुभ समय नहीं है। अशुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम से बारह बज के चौवालीस मिनट पी एम तक। राहु काल शुरू होता है बारह बज के सत्रह मिनट पी एम से दो बजे पी एम तक। दिशाशूल है उत्तर दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी सुने ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके नौकरी के बारे में, आपके जॉब के बारे में। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी एवं एकाग्रता के साथ में आपको पूरा करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने नौकरी के क्षेत्र में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके वैवाहिक जीवन, आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आने वाले समय में आपका वैवाहिक जीवन सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके दाम्पत्य जीवन में कोई भी परेशानी थी तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपकी पढ़ाई लिखाई, आपकी शिक्षा की बात करें तो आने वाले समय में शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में समय का दुरुपयोग करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने कीमती समय को बर्बाद करते हैं तो आपके पढ़ाई लिखाई में परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है पारदर्शी एवं गुलाबी। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है वन यानी कि एक। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको ध्यान एवं योग का सहारा लेना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें। धन्यवाद।